Kalki 2898 AD इस फिल्म का इंतजार फैंस को बेसब्री से था और वो इंतजार खत्म हो चुका है। फिल्म को डायरेक्ट किया है Nag ASHWIN ने और इस फिल्म को उन्होंने लिखा भी है रूथम समर के साथ। सी अश्विनी दत्त जो कि तेलुगु में, Telugu cinema में बिग बजट की फिल्म बनाने के लिए मशहूर है। वैजयंती मूवीज उनके फिल्म प्रोडक्शन का, का नाम है जिसके तहत इस फिल्म को बनाया गया है। और जिस तरीके से वैजयंती मूवीज की फिल्में होती हैं बिग बजट की, उसी तरीके से Kalki 2898 AD भी बिग बजट की फिल्म है। 600 करोड़ की फिल्म, मैथोलॉजिकल साइंस फिक्शन, बेहतरीन कहानी। और इस तीन घंटे की फिल्म को अगर जब आप देखेंगे तो फर्स्ट हाफ आपको थोड़ा स्लो लगेगा, लेकिन सेकंड हाफ आप हिल भी नहीं पाएंगे और आप कई सीन्स पर तालियां बजाएंगे। और जब स्पेशल अपीयरेंस होते हैं कई स्टार्स के इस Kalki 2898 AD में, तो आप सरप्राइज हो जाएंगे। Kalki 2898 AD 600 करोड़ के बजट की फिल्म, बेहतरीन फिल्म पेश करने की कोशिश की है Nag ASHWIN ने। Prabhas भैरवा के किरदार में, अश्वत्थामा के किरदार में Amitabh bacchan, सुमित के किरदार में Dipika Padukon और यास्कीन के किरदार में Kamal Hassan. Disha patani अगर ना भी होती तो बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इस फिल्म के जो स्पेशल अपीयरेंस है वो आपको सरप्राइज कर देंगे, आप हैरान रह जाएंगे। कुछ स्पेशल अपीयरेंस ऐसे हैं जिन्हें देखकर आप तालियां बजाएंगे। फिल्म का जो फर्स्ट हाफ है वो स्लो है, सेकेंड हाफ आप अपनी चेयर से हिलेंगे भी नहीं। कई जो सीन है वो बहुत बेहतरीन इसमें बन पड़े हैं। देखा जाए तो Amitabh bacchan इक्यासी साल, जी हाँ, 81 इयर्स ओल्ड Amitabh bacchan इसमें बेहतरीन लगे हैं। जो एक्शन सीन उनके भैरवा के साथ है, अश्वत्थामा के भैरवा के साथ, वो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त बने हैं। वहीं अगर हम फर्स्ट हाफ में देखें तो फर्स्ट हाफ में जो कॉमेडी सीन है भैरवा के यानी Prabhas के, तो वो बहुत ज्यादा जमते नहीं हैं और उसकी वजह से मुझे थोड़ी सी फिल्म स्लो भी लगती है, लेकिन सेकंड हाफ बहुत बेहतरीन लगता है। Dipika Padukon अपने रोल में बहुत बेहतरीन लगी हैं, बहुत ही संजीदा, बहुत ही गंभीर उन्होंने एक्टिंग की है और जब जब वो पर्दे पर आती हैं तो बहुत ही ज़्यादा शानदार लगती हैं। और इसी के साथ ही साथ यास्कीन यानी Kamal Hassan, Kamal Hassan बेहतरीन लगे हैं। 20-25 मिनट के जो भी किरदार है उनका, उसमें जब वो पहली बार स्क्रीन पर आते हैं तो आप पहचान ही नहीं पाएंगे कि अरे ये तो Kamal Hassan है। लेकिन Nag ASHWIN ने जिस तरीके से हर किरदार को प्रेजेंट किया है वो बहुत ही शानदार तरीके से किया है और जिस तरीके से वो कहानी को लेते हुए चले हैं, जब आप इस फिल्म को देखें तो आपको सब्र की जरूरत है, पेशेंस को, पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, क्योंकि वो जिस तरीके से कहानी को बुन रहे हैं और जब सेकेंड हाफ तक कहानी जाती है उसके बाद तो ऐसा लगता है कि बस नॉन स्टॉप कहानी आगे बढ़ी जा रही है और जो जो एक तरह से कहा जाए, जिस तरीके, जिस रफ्तार से कहानी आगे बढ़ती है, वो बहुत ही ज़्यादा शानदार लगता है। अगर फिल्म फिल्मांकन की बात की जाए तो Nag ASHWIN ने जिस तरीके से इस साइंस फिक्शन को क्रिएट किया है, इस मैथोलॉजिकल कहानी को जिस तरीके से उन्होंने गढ़ा है, वो बहुत ही ज़्यादा शानदार है। वीएफएक्स का जो इस्तेमाल है, वो बहुत ही ज़्यादा शानदार है। आप जब फिल्म को देखेंगे तो आपको लगेगा कि अरे ये सीन तो हमने हॉलीवुड की फिल्मों में भी देखा है, लेकिन आपको ऐसा लगेगा ज़रूर, लेकिन अगर इंडियन सिनेमा की बात की जाए तो ऐसी फिल्म पहली बार बनी है। जी हाँ, Kalki 2898 AD Nag ASHWIN की बेहतरीन फिल्म। फिल्म की कहानी के बारे में मैं आगे बढ़ूं इससे पहले मैं आपको बता दूं, वैसे ये फिल्म नाइन्थ मई को रिलीज होनी थी, लेकिन वीएफएक्स का काफी काम बाकी था, कुछ एडिटिंग बाकी थी, कुछ रीजंस थे जिसकी वजह से इस फिल्म को जून में रिलीज किया गया। और ऐसा लग रहा था कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि जून के बाद आगे डेट्स और ज्यादा बढ़ जाएं, लेकिन शुक्र है कि जून में, जून के एंड में ये Film release हो गई है। अगर इस फिल्म की आ, कहानी को समझना है तो अगर आपने महाभारत नहीं देखी है तो आपको इस फिल्म की कहानी को समझने में बहुत मशक्कत करनी पड़ेगी। बी आर चोपड़ा की महाभारत देखी हो आपने, या फिर महाभारत को समझा हो, पढ़ा हो, या उनके कैरेक्टर को देखा हो, समझा हो, तो ये फिल्म आपके लिए बहुत आसान हो जाएगी। जी हाँ, ये फिल्म शुरू होती है महाभारत से और 2898 AD में आती है और अश्वत्थामा अश्वत्थामा का जो किरदार है, उनका उनका जो किरदार है वो है Kalki को बचाना। जी हाँ, भगवान के इस अवतार को बचाना जो कि पल रहा है Dipika Padukon के गर्भ में। और काशी, काशी से दूसरे कॉम्प्लेक्स, काशी वो जगह है जहां पर भुखमरी है, हालात बहुत ज्यादा खराब हैं, और एक है कॉम्प्लेक्स जो दूसरी दुनिया है, जैसे आपने अवतार फिल्म में देखा था जिसमें यास्कीन है और उसका मकसद है भ्रूण के अंदर से, भ्रूण से शक्ति लेना और अपने आप को अमर कर देना। Dipika Padukon प्रेग्नेंट है, लेकिन वो अपनी इस प्रेगनेंसी को छुपा लेती हैं और अश्वत्थामा उनको बचाने का काम करते हैं। भैरवा जो है, भैरवा का जो किरदार है यानी कि Prabhas का, उनका जो रोल है वो कुछ इस तरीके से है कि वो कैसे भी करके काशी से कॉम्प्लेक्स में जाना चाहते हैं, क्योंकि वहां तो बहुत आराम है और वहां जाने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं और इसीलिए वो Dipika Padukon के पीछे पड़ जाते हैं, क्योंकि वो Dipika Padukon को जब दे देंगे यास्कीन को यानी कि Kamal Hassan को, तो उनको वहां पे एंट्री मिल जाएगी। ये वो कोशिशें करते हैं। एक सीन आता है जब वो Dipika Padukon के पीछे पड़े होते हैं और जो एक स्ट्रगल दिखाया गया है, जो फाइट सीन दिखाया गया है, वो बहुत ज्यादा शानदार है। वो एक सीन है जिसमें Prabhas जो है Dipika Padukon को पकड़े हुए हैं और Prabhas को पकड़े हुए हैं अश्वत्थामा यानी कि Amitabh bacchan. लेकिन अश्वत्थामा का यहाँ पर जो मकसद है वो भैरवा को बचाना नहीं है, बल्कि सुमिति को बचाना है। जी हाँ, वो सीन इतना ज्यादा जबरदस्त है कि आप हैरान रह जाएंगे। एक सीन, आ, कई ऐसे सीन हैं जिसके बारे में मैं यहाँ पर शेयर कर सकती हूँ, लेकिन जब आप फाइट करते हुए देखेंगे अश्वत्थामा और भैरवा को, वो सीन बहुत ज्यादा शानदार है।
Amitabh bacchan जो कि इस एज में भी, जी हाँ इक्यासी साल की एज में भी, और इस साल वो बयासी साल के हो जाएँगे, इस एज में भी वो जिस अंदाज में फाइट कर रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा शानदार है। उनके किरदार को जिस तरीके से इतना बड़ा दिखाया गया है और जिस तरह से वो आठ फुट के दिखाए गए हैं, वो आप, आपने ऐसा सोचा ही नहीं होगा कि ऐसा कोई किरदार होगा। Nag ASHWIN ने एक तरीके से ये कहा जाए, Kalki 2898 AD, ये फिल्म Prabhas की नहीं Amitabh bacchan की है। जी हाँ, जब आप इस फिल्म को देखेंगे तो आप भी यही कहेंगे कि ये फिल्म Prabhas की नहीं है, Amitabh bacchan की है। Prabhas ने अगर देखा जाए, Prabhas ने अपनी जगह एक्टिंग ठीक की है, कॉमेडी की उतनी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी चलिए ठीक है। अब फिल्म को जिस तरह से बुना गया है, गढ़ा गया है, वो उस तरह से कहानी आगे बढ़ती है। और इसी तरीके से जो अश्वत्थामा है उनके जिम्मेदारी है जो Dipika Padukon यानी कि सुमति, उनके गर्भ में पल रहा बच्चा, उनको बचाना, और यही जो संघर्ष है, यही जो स्ट्रगल है वो दिखाया गया है। यास्किन के किरदार में Kamal Hassan, जिनकी कोशिश है Dipika Padukon के जो गर्भ में पल रहा बच्चा है उसे किसी तरीके से Dipika Padukon को हासिल करना है ताकि गर्भ में पल रहे बच्चे से वो अपनी शक्ति को बनाए, और यही फाइट दिखाई जाएगी। एक बहुत बड़ा, मैं हालाँकि कोई स्पॉइलर यहाँ पे नहीं दूँगी, ये बहुत वाकई देखने वाली चीज होगी जब Prabhas का मेन मकसद यानी कि भैरवा का जो मेन मकसद जब आपको जान पड़ेगा, वो जो ट्विस्ट है वो जबरदस्त है, उसे मैं यहाँ पे स्पॉइलर बिल्कुल भी नहीं देना चाहती हूँ। और ना, और इसमें जो स्पेशल अपीयरेंस है वो भी मैं उन, उसका भी जिक्र नहीं करूँगी। और मैं, मैं आपसे कहूँगी कि ऐसे वीडियो जिसमें स्पेशल अपीयरेंस के बारे में जानकारी अगर आप पहले ही जान लेंगे तो जाहिर सी बात है आपको मज़ा नहीं आएगा। जब आप स्पेशल अपीयरेंस में अपने उन किरदारों को जो, जो बड़े स्टार हैं उन किरदारों को छोटे-छोटे रोल में एक स्पेशल अपीयरेंस के तौर पर देखेंगे तो वो आपको बहुत सरप्राइज करेगा। कुछ बहुत ज़्यादा जमे नहीं है, लेकिन कुछ बहुत ज़्यादा जमे हैं और शानदार लगे हैं। Kalki 2898 AD में म्यूजिक है संतोष नारायणन का। फिल्म में कई ऐसे सीन हैं जो उनकी, आ, उनके म्यूजिक की वजह से, उनकी थीम की वजह से बहुत ज़्यादा प्रभावशाली है। हालाँकि म्यूजिक का बहुत ज़्यादा स्कोप नज़र नहीं आता है, लेकिन Nag ASHWIN ने जिस तरीके से फिल्म को प्रेजेंट किया है वो बहुत ज़्यादा शानदार है। दो दुनिया, एक काशी और एक कॉम्प्लेक्स। काशी जहाँ पर हालात बहुत ज़्यादा ख़राब है, दरिद्रता है, परेशानी है। कॉम्प्लेक्स जहाँ पर यास्किन है और आराम है, हर तरह की चीज़ें वहाँ पर आपको मिल जाएँगी। तो ये जो दो दुनिया की जो फाइट है वो बहुत शानदार बन पड़ी है। भैरव का किरदार यानी कि Prabhas का जो किरदार है, एक तरह से कहा जाए डुअल किरदार, वो आपको सरप्राइज करेगा। कई सरप्राइजेस, मैं ये कहूँगी कि जब आप फिल्म देखेंगे तो कई सरप्राइजेस आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप इस फिल्म को देखने जाएं प्लीज़ महाभारत को थोड़ा सा पढ़ के ज़रूर जाएं। आ, आजकल के जनरेशन में कई ऐसे लोग हैं जिनको महाभारत के बारे में कोई जानकारी नहीं। आ, वो ज़रूर उनको थोड़ा सा पढ़ने की ज़रूरत है। जब आप उसको पढ़ेंगे, समझेंगे तो ये फिल्म आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। और जिस तरीके से Nag ASHWIN ने इस साइंस फिक्शन को, मैथोलॉजिकल फिल्म को प्रेजेंट किया है, वो बहुत ज़्यादा शानदार है। दोस्तों, अगर आप इस फिल्म को देखने जा रहे हैं, देखें और मुझे बताएं कि ये फिल्म आपको कैसी लगी है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरे रिव्यू देख मेरे रिव्यू को देखने के बाद आप देखने जा रहे हैं तो भी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। फिल्म मुझे बहुत बेहतरीन लगी है। मुझे लगता है हिंदी सिनेमा के इतिहास में ये एक मील का पत्थर ज़रूर साबित होगी। मुझे दीजिए इजाज़त, फिर से होगी आपसे मुलाकात।